हालो अब्रिवान, आएम नवीन, इस सक्सेस कोचिंग के उनलाइन क्लासेस में आपका स्वागा थे, आज मैं आपको कुछ भी बढ़ाने वाला नहीं हूँ, आज बात करेंगे एक महतोपन मुद्धे पर, कोविड-19 की महामारी के दोरान आप सबी लोगडाउन के खराना भी घर पर हूँ, और मैं भी समझ सकता हूँ कि इस दोरान आपकी पढ़ाई पर एक गहरा प्रभाव पढ़ा है, बहुत दिनों से बच्चे मुझे मुझे मेसेज कर रहे हैं कि सरा हमारी पढ़ाई नहीं हो प आप अनुसासित थे, आप डेली पढ़ते थे, आपका रूटीन बना हुआ था, एक्चुली इतने दिनों से घर पे रहते हुए, आपने अपना रूटीन खो दिया है, लाइप में सित एक्जाम के लिए नहीं बता रहा हूँ, पूरी लाइप में, अगर आपको कुछ बनन और कुछ द्गना है, तो आपको discipline रखना जरूरी है, आपको जरूरी है एक अनुसासन से युक्त, लाइप जीना, अगर आपकी लाइप में discipline नही है, अनुसासन नही है, आपके लाइप किसी लग्श को प्राप्त करने के लिए नहीं बनी है, आपकी लाइप आपने एसी जो कहीं पर भी जा रही हो और कहीं पर भी मुल रही हूं। वोझतफ्लन नहीं है अनुस्ताहसं नहीं है तो कैसा लेप ? बनाम गए आप, आप कभी भी उट रहे हो 25 कभी भी भी मन पढ़लाद जब खाना खा रहे होूं, मैंने बहुत सुपार एक बात लो रही है। आज भी बही बात बताओं मावें काक चेश्ट्रा, वको ध्यानों, शान निंद्रा तथे वज़व अल पहारी गृत याई की विद्यार्थी पंच लक्सनां ये पांच विद्यार्थी के लक्सनों होते हैं कववे के समान चेश्टा, जानने की चेश्टा होनी ची बखो ध्यान, बगुले के समान ध्यान ना ची आपको शान निंद्रा, कुत्ते के समान आपकी नींद होनी ची जर्दी, किसी भी टैम पल आप उठ जाओं इतना नहीं कि एतना सोई गए तो कोई उठा रहा है तो भी नी उठ रहे हैं आपका टाइम ओर आप उठ जाओं है ना, अल पहारी, कम खाने वाला और ग्रहत्याईगी इसमें से पांच लक्सन एक परफेक्ट स्टुडेंट लाइफ में होने चाहिए यह पुराने टाइम से चली हुए आ रही एक बात है जो अभी भी लग होती है अगर वित्यारती बनना है वो भी परफेक्ट है मिस आप सही से लर्निंग करना चाहते हो, श्टडी करना चाहते हो तो आपको पांच लक्सन अपनाने होगी जिसमें सिर्फ एक लक्सन अभी आप नहीं कर सकते घ्रह दिया हो, कोई प्रोब्लम नहीं, चाहर तो है ना आपके पास नहीं तो अगर जब भी लोक्डाउन खत्म हो और रेगूलर क्लास्टिस में होगी तो आपको वापिस एक दो महिने तो वापिस रूटीन में आने में लग जाएंगी क्या पढ़ाई करोगा और व्यापव ने अपना एक्जाम करेंडर भी चारी कर दिया है इस ग्लत में मिमत रहिए ने कब लोक्डाउन करने से अपको यह देखनाएнов कि तयारी कि टियरी इन्हें है फिर से एक्जाम पास में आ जाएगे, आप बोलोगे, सर टाइम ही नहीं है हमारे पास थे, टाइम कब मिलता है, टाइम तो है ना इतना सारा, कहा फाइदर उठाए आपने, अभी भी नहीं उठा रहे हो, समझो इस बात को, लोकडाउन है, घर से बहार निकलने का, लैब के ओ पर लोकडाउन मत बनाईए, यह आप जानते हो, एवरी डे, आपको कुछ ने कुछ पढ़ना है, आप कुछ पढ़िए, अपने लक्स को प्राप्त करने के लिए डिसीजन लीजिए, उसे कुछ पढ़िए, एक और चीज़ आज सेर करना चाहूंगा, बहुत से बार बोलता है, कि उसे इस दुनिया में क्या करना है, मैं उसका लक्स उसको डिसाइड हो जाए, उसका लक्स उसके सामने आ जाए, और उसके लिए वो जीजान लगाना प्रारंब कर दे, वो दिन उस इंसान का दुसरा जन्म होता है, क्योंकि यह वही दिन, उसे यह बनाने के लिए, ब जब उसको लक्स का प्राप्ति उती हो लक्स का पता चलता है यह उसके लिए भी बहुत महत्वपों है ठीके तो इनसान को आपको अभी अच्छा कासा टाइम में यह पता करने के लिए कि आपका जन्म क्यों हुआ इस धर्थी पर आप ऐसे मत रह जाएए पहला जन्म तो सब स इसमय के आपको पुछने की ज़रूरत नहीं है आप आप खुद हो तो अपने डिसिजन भी खुद ले ठीक है आपके डिसिजन पर आपको बिलीव होना चाहिए इतना मजबूर डिसिजन ले और खुद आगे बढ़े तब ही आपका आपको अपकी सफलता मिल जाएगी और आसानी से मिल जाएगी पर अगर आप इदर उदर सब त करते रहे तो कुछ भी नहीं होने वाला ठीक है तो पहली चीज़ तो यही क्या भी अच्छा करसा टाइम है लेरिंग बनाए रखें लग स्क्योड अग्रसर होते रहें कहीं भी रूपने की ज़रूत नहीं है आपको कहीं प्रोब्लम आती है तो आप उसका समाधा निकानने की कोशिस करें उसका सोल निकानने की कोशिस करें हम लोग है आपके साथ आप को प्रोब्लम आती है तो आप सेर करें कोई कोश्चन प्रोब्लम आती तो वो भी सेर करें मैं कोश्चिस करूँआ उनको भी सभी कोश्चनों को एक साथ आपकी एक सीरीज में एक वीडियो बना इसा तो कुछ नहीं हुआ, इतना बड़ा भारी भी कुछ नहीं हुआ, आप सोचो जिस दिन लोकडाउन खत्म होगा आप कहा खड़ा रेने चाहते हो, आपकी इतने दिन की पड़ाई अगर छूटिये तो आप आप आपस से एक साल पीछे जाने वाले हो, सोची और यह सबी क काफी है, एक बाद और सेर करना चाहूंगा, बच्चे बोड़ रहे हैं कि सब घर पे रहकर पढ़ा ही नहीं होती है, हम लर्ण नहीं कर पा रहे हैं, कुछ भी पढ़नी पा रहे हैं, हमको पता ही नहीं चल रहा है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़े, कुछ समझ ही नही कि खा लेते हो, अगर खा लेते हो तो पढ़ना भी तो अच्छी आपको घर पे है, आरा समझ में, ऐसा कोई जरूरीद नहीं है कि घर पे हो तो पढ़ाई नहीं हो सकती है, हो सकती है, चाहो तो सब कुछ है आसान, पर यह आपको डिस्जन लेना है कि पढ़ना है या नहीं ख़ड़े खालोगे, बेठे खालोगे, लेटे लेटे भी खालोगे, पर पड़ाई नहीं होती है अपन से, यह हैबिट होनी चाहिए, अपनी हैबिट में डाली है, कभी नहीं छूटेगी, जिन लोगों की हैबिट है वो आज भी पढ़ रहे हैं, उनको लोगडाउन का कोई पर कनी पड़ा, आप लोग पीछे होते जा रहे हो, ध्यांसी इस वर्निंग को समझ लो, टाइम रहते हैं, समझ जाओ, और पढ़ना स्टार्ट कर दो, ठीक है, नहीं तो आप उतने पीछे होगे, जिसको मैं बराबर नहीं कर पाऊंग, ठीक है, तो रोज डेली, लर्न करो कितना प्राइजा रहे, थैंक्स